नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Rasoi life में। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं bal shakti के पराठे, वो भी कद्दू में। तो चलो दोस्तों बनाते हैं bal shakti के पराठे। मैंने यहाँ पे कुछ कद्दू के टुकड़े लिए हैं और ये है bal shakti. तो पहले तो मैं कद्दू के टुकड़े को छील लूँगी, बिल्कुल इसी तरह। ये देखिए मैंने बारीक बारीक छील लिया है यहाँ पे। तो चलो पहले तो हम क्या करेंगे, इसका थोड़ा जूस निकाल लेते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही हमें जूस निकालना है। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमें जो आटा है वो कम लगे और ये कद्दू जो है उसका ज़्यादा इस्तेमाल हो। तो मैं पहले यहाँ पे इसका जूस निकाल लूँगी हल्के हाथों से दबा के इस तरह से। ये देखिए, उसके बाद ये देखिए आप देख सकते हैं इसका मैंने जूस निकाल लिया है। तो चलो अब एक कटोरी मैंने यहाँ पे bal shakti ली है। ये देखिए एक कटोरी bal shakti और उसी कटोरी से आधी कटोरी में लूँगी, ये है गेहूं का आटा। तो चलो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम स्वाद के लिए इसमें डालेंगे नमक, थोड़ा ही नमक डालेंगे। उसके बाद ये गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी। हल्दी डालने के बाद हम इसमें, इसमें थोड़ा मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं ये लाल मिर्च, बिल्कुल थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करेंगे, बच्चों के लिए है। और थोड़ी एक चम्मच शक्कर। हम शक्कर ज़्यादा नहीं डालेंगे इसमें क्योंकि bal shakti के आटे में पहले से ही शक्कर का मात्रा है। तो हम थोड़ी एक चम्मच शक्कर डालेंगे और ऊपर से एक चम्मच तेल। चलो अब आटा गूंथने का टाइम हो चुका है, तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे ये कद्दू दर्द पिसा हुआ। अब मैं इसमें पानी नहीं ऐड करूंगी, सिर्फ कद्दू के साथ ही हम आटा गूंथेंगे अच्छे से। अगर आपको लगे कि आपका आटा जो है वो पतला हो चुका है तो हम थोड़ा बा-, बाद में, देखिए ये पतला है तो हम अभी थोड़ा एक कटोरी गेहूं का और आधी कटोरी गेहूं का आटा और उसी माप से थोड़ा ज़्यादा हम लेंगे bal shakti का आटा। ये देखिए, तो चलो अच्छे से इसको गूंथ लेते हैं और इसे हम थोड़ी देर 20 मिनट के लिए साइड में रख देंगे। गूंथने के बाद देखिए 20 मिनट हो चुकी है। मैं आपको आटा दिखाऊंगी। मैंने थोड़ा पतला गूंथा था लेकिन ये बहुत ही अच्छा हो चुका है। और इसमें आप देख सकते हैं, ये देखिए कद्दू जो है, कद्दू के रेसे दिख रहे हैं। चलो आज तो बच्चे भी खाएंगे कद्दू।
दोस्तों, सेहत के लिए कद्दू बहुत ही हेल्दी है। अब इसमें थोड़ा तेल डाल के अच्छे से इसे गूँथ लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक तवा लिया है। तो चलो अब मैंने छोटे छोटे बॉल्स बना लिए हैं आटे के। मैं इस पर कोरा आटा लगा के अच्छे से पराठे बनाऊंगी पतले पतले से। तो चलो बनाते हैं पराठे। आप यहाँ पे तेल भी लगा सकते हो आटे की जगह पर, लेकिन मैं आटा लगाऊंगी। चलो इसको अब हम तवे पे अच्छे से सेक लेते हैं। अगर आपके रोटी पे आपने सूखा आटा लगाया है और ऊपर से आटा दिख रहा है सूखा, तो आप इसे, ये जूस जो है कद्दू का, इसे आप लगा सकते हो। चलो अच्छे से इसको हम सेकेंगे तवे पे। चलो तब तक हम क्या करेंगे, दूसरे वाले परोठा जो है वो बना लेते हैं अच्छे से। ये देखिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं दूसरी ओर तो हमारे तवे पे पराठा भी पक रहा है। ये बाहर वाली साइड भी हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इस पे हम तेल लगाएंगे, किनारों पे हम तेल लगाएंगे ताकि वो अच्छे से पराठे पे फैल जाए। आप तेल की जगह पे घी भी लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे तेल लगाऊंगी। आपके पास जो भी है उससे आप पराठे बन स-, बना सकते हैं। चलो हमने अच्छे से तेल लगा दिया है। यहाँ पे थोड़ा हम और लगा देते हैं और थोड़ी देर इसे अच्छे से यहाँ पे तवे पे सेक लेते हैं। और दूसरी ओर हमारे दूसरा परोठा भी तैयार हो चुका है, तो उसे उसके बाद हम तवे पे डाल देंगे। चलो इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत ही टेस्टी परोठा बना है, ये देखिए। चलो बाकी के परोठे हम इसी तरह बना लेंगे। दोस्तों, ये हमारा ये वीडियो जो है वो कैसा लगा तो हमें ज़रूर बताना कमेंट करके। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन को नहीं दबाया है, तो वो प्लीज़ कर दीजिएगा। थैंक।